Good evening friends, welcome to Colonel Pathania's Motivation Channel. आज uh, हम अपना 128वां वीडियो अपलोड कर रहे हैं और ये जर्नी जब शुरू की थी हमने तो उस समय हमारा मकसद ये था कि हम यूथ एम्पावरमेंट के लिए काम करें और जो मेथडोलॉजी उसके लिए हमने अडॉप्ट की थी, हम तीन सब्जेक्ट कवर कर रहे हैं, करंट अफेयर और उनकी एनालिसिस, उसके साथ मोटिवेशन और लीडरशिप एस्पेक्ट्स। आज हम बात करेंगे हमारे पड़ोसी देश चाइना की, जिसके साथ हमारे जो रिलेशंस हैं इस समय अच्छे नहीं चल रहे हैं। और इस समय दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति ये है कि चाइना और पाकिस्तान जो हैं वो हमारे देश के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो गए। चाइना एक बहुत ही चालाक लोमड़ी की तरह है जो विश्वास करता है कि बाकी देशों के ऊपर अपनी दादागिरी की जाए, उनकी लैंड को हड़पा जाए, उनके रिसोर्सेज को काबू में किया जाए। और ये इसकी पॉलिसी जिसको सलामी स्लाइस भी बोलते हैं, ये बड़ी देर से जारी है। चाइना की अगर हम बात करें तो वो सी के अंदर भी अपना डोमिनेशन करना चाहता है, वो लैंड भी ग्रैब करना चाहता है और वर्ल्ड को वो डोमिनेट भी करना चाहता है। वो उसको लगता है कि वो आने वाले समय में दुनिया की नंबर एक शक्ति बन जाएगा economically as well as militarily. तीन साल पहले लद्दाख में चाइना ने एक मिस एडवेंचर किया था, जिसका आपको पता ही है। और ये मिस एडवेंचर उन्होंने अरुणाचल में भी किया हुआ है। वहाँ पे तकरीबन हमारी टेरिटरी के अंदर आके उन्होंने गांव एस्टेब्लिश कर लिए हैं और लद्दाख के अंदर भी वो हमारी टेरिटरी में घुसे हुए हैं और उसको ऊपर अपना कब्जा करना चाहते हैं। अभी उन्होंने इसकी शुरुआत की थी फिंगर एरिया से, उसके बाद उन्होंने गोगरा, हॉट स्प्रिंग, डेपसांग प्लेन और डेमचौक विलेज जो है उसके अंदर भी अपना कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन हमारी फ़ौज की बहादुरी से जिस तरीके से उन्होंने उनका डट के सामना किया, और ये आपको पता है कि गलवान के अंदर जहां हमारे 20 जवान शहीद हुए थे, चाइना के तकरीबन 70 के करीब जो जवान थे वो मारे गए थे, लेकिन चाइना उस बात को मानता नहीं है। उसके बाद कोर कमांडर लेवल की बात चलती रही और कुछ चीज़ों के ऊपर उनको झुकना पड़ा, क्योंकि जब हमने कैलाश रेंज को ऑक्यूपाई कर लिया था, जो कि फिंगर एरिया जो है उसके साउथ में पड़ता है पेंगांगसो लेक के पास, तो उस समय एक स्ट्रेटेजिकल एडवांटेज हमें मिल गई थी, जिसको मिटिगेट करने के लिए उन्होंने ट्रूस किया।
और फिंगर एरिया के अंदर उन्होंने एक समझौता किया, कैलाश रेंज हमने वेकेट की, उसके बाद आस्ते आस्ते गोगरा और हॉट स्प्रिंग जो एरिया है, यहाँ से भी दोनों फ़ौजों की वापसी हो चुकी है। तकरीबन इस समय पचास से पचपन हज़ार सोल्जर जो हैं दोनों देशों के वहाँ पे आमने सामने बैठे हुए हैं। और आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि इस भीषण सर्दी में उन लोगों को मेंटेन करना, उनकी क्लोथिंग, उनके रहने का, उनका खाना पीना बहुत ही कॉस्टली पड़ रहा है दोनों देशों को। लेकिन सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आई है कि कुछ दिन पहले उन्होंने ये जो डेप्सांग प्लेन है, बड़ा ही स्ट्रेटेजिकल एरिया है और ये हमारी जो सबसे हाईएस्ट एयरफील्ड है दौलत ओल्डी बेग में, उसके नज़दीक पड़ता है। तो चाइना ने वहाँ पे तकरीबन 200 शेल्टर बना लिए हैं और अपने आप को वो कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है ताकि वो वहाँ पे अपना जवानों के रहने की व्यवस्था भी कर सके, उसके बाद अपना राशन भी डंप कर सके, एमुनिशन भी डंप कर सके, रोड कम्युनिकेशन को भी डेवलप कर सके। तो उसके जो इरादे नज़र आ रहे हैं वो यही है कि वो आसानी से डेप्सांग प्लेन को खाली नहीं करेगा। अभी उसके लिए हमें प्रोएक्टिव अप्रोच बनानी पड़ेगी, जिसका मतलब है कि चाइना की जो वल्नरेबिलिटी है वो है सी में, मलाका स्ट्रेट के अंदर, और हमारी नेवी जो है उसका पूरी तरह से दबदबा है इंडियन ओशन के अंदर। तो यूएसए के बाद अगर किसी से चाइना घबराता है तो वो इंडिया है, क्योंकि अगर उसको मलक्का स्ट्रीट में चोक कर दिया जाता है तो उसके 80 से पचासी परसेंट जो सामान वहाँ से चाइना पहुँचता है उसके ऊपर रोक लग जाएगी और चाइना जो है कोलैप्स होने की स्थिति में आ सकता है। तो उम्मीद है इंडियन गवर्नमेंट जो है अपनी भरपूर प्रयास कर रही है और आने वाले समय में इंटरनेशनल कम्युनिटी के थ्रू या जो क्वाड ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है वो चाइना की इसकी जो विस्तारवादी नीति है इसको अंकुश में लाने की कोशिश करेंगे। और ये पॉसिबल है क्योंकि चाइना भी काफ़ी वल्नरेबल है और जिस तरीके से शी जिनपिंग के ख़िलाफ़ जो प्रदर्शन हो रहे हैं तो ये भी माना जा सकता है कि आने वाले समय में उइगर मुस्लिम का रीजन भी काफ़ी उछल रहा है, वहाँ जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो चाइना शायद अपने वेट के अंदर खुद कोलैप्स कर जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. जय हिंद।